Hello friends, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS. Students, there is an important information regarding the RBI Grade B Phase 2 exam. RBI Grade B Phase 2 exam जो कि 31 मार्च या फिर 1 अप्रैल 2021 को ऑर्गेनाइज होने वाला है, उसको लेके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पर कुछ रिवाइज्ड गाइडलाइंस और SAMPLE PAPER रिलीज किया है। तो आरबीआई की ये revised guidelines that is for the recruitment process of the RBI grade B officers exam, उसका फेज 2 जो कि अभी कंडक्ट होने वाला है, तो उसको लेके आरबीआई ने कुछ रिवाइज्ड गाइडलाइंस को अनाउंस किया है। तो देखते हैं क्या गाइडलाइंस आरबीआई लेके आया है। There is an file that has been uploaded on the RBI website. तो इसमें देखते हैं कि आरबीआई क्या रिवाइज रूल लेके आया है, क्या अनाउंसमेंट आरबीआई के द्वारा की गई। तो कुछ बेसिकली अगर मैं बात करना चाहूँ तो एग्जाम पैटर्न के बारे में, एग्जाम पैटर्न क्या था हम सब जानते हैं क्योंकि इस बार रिवाइज हुआ था। उसके बाद वर्ड लिमिट्स को अनाउंस कर दिया गया, कुछ शिफ्ट्स को अनाउंस कर दिया गया कि एग्जाम जो किस शिफ्ट्स में होने वाला है, और एक SAMPLE PAPER भी दिया गया आरबीआई के द्वारा। तो बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ, देखते हैं फटाफट नोटिफिकेशन को। सबसे पहले मैं बात करूं scheme of the phase 2 examination की। तो देखिए scheme of the phase 2 examination की अगर मैं बात करूं, फेज 2 में जैसे हम सबको पता है कि 3 पेपर होने वाले हैं, ठीक है। फेज 2 के अंदर 3 पेपर होने वाले हैं। सबसे पहले पेपर होगा ईएसआई का, that is economic and social issues का। उसके बाद पेपर 2 होगा that is of English descriptive, and paper 3 जो होगा वो होगा फाइनेंस एंड मैनेजमेंट का। तो यहाँ पर scheme of the phase 2 examination के अंदर यह अनाउंस कर दिया गया कि, कि जो पेपर 3 है, जो पेपर 3 हमारा है that of finance and management, ये पहले ऑर्गेनाइज किया जाएगा, that is in the morning. यानी कि आपका जो पेपर है वो 2 शिफ्ट में होने वाला है। 2 शिफ्ट यानी कि एक एक कैंडिडेट को जो फेज 2 के लिए अपीयर करेगा वो 2 शिफ्ट में करेगा। सबसे पहले मॉर्निंग शिफ्ट के लिए वो अंदर जाएगा, जिसमें वो सिर्फ उसका एक पेपर लिया जाएगा, that is of finance and management. Morning में एक पेपर लिया जाएगा और बाकी के जो 2 पेपर बचे, that is paper 1 and paper 2, that is ESI and English, ये आफ्टरनून में कंडक्ट किए जाएँगे। यानी कि 2 बार पेपर, 2 बार एंट्री, 2 एडमिट कार्ड, 2 एडमिट कार्ड, ठीक है। आपको 2 अलग-अलग एडमिट कार्ड डाउनलोड करने होंगे। मॉर्निंग शिफ्ट के लिए अलग से एडमिट कार्ड होगा, इवनिंग शिफ्ट के लिए अलग से एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है। तो 2 एडमिट कार्ड आपको लेके जाने पड़ेंगे, यहाँ पर ये अनाउंस कर दिया गया। तो मॉर्निंग शिफ्ट में सबसे पहले आपका पेपर 3 होगा, that is of finance and management, जिसके अंदर हम सब जानते हैं कि इस बार सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव अनाउंस किया गया था। अब ऑब्जेक्टिव के अंदर आपको 30 क्वेश्चन आएँगे, ऑब्जेक्टिव के अंदर आपको 30 क्वेश्चन आने वाले हैं, जिसमें कुछ क्वेश्चन 1 नंबर के होंगे, कुछ 2 के हो सकते हैं, मार्किंग स्कीम कुछ ऐसे रह सकती है, और टोटल मार्क्स 50 के होंगे। टोटल मार्क्स 50 रहने वाला है।
और समय मिलेगा आधे घंटे का। सेक्शनल टाइमिंग है, आधे घंटे से ज़्यादा नहीं मिलने वाला, सेक्शनल टाइमिंग यहाँ पर दिया गया है ये, ठीक है, आधे घंटे से ज़्यादा नहीं मिलने वाला। उसके बाद इसी के अंदर जो 50% पेपर था वो सब्जेक्टिव रहने वाला था, यानी कि डिस्क्रिप्टिव रहने वाला था। तो उस डिस्क्रिप्टिव के अंदर आपको छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, छः में से आपको चार क्वेश्चन करने हैं, आपको चार क्वेश्चन करने हैं, चार में से दो क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स वाले करने हैं, दो क्वेश्चन दस मार्क्स वाले करने हैं, दो क्वेश्चन दस मार्क्स वाले, दो क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स वाले, ठीक है। फिफ्टी मार्क्स का कंप्लीट हो जाएगा पेपर, आपको अटेम्प्ट करना है। पंद्रह मार्क का जो पेपर होगा, पंद्रह मार्क्स का जो क्वेश्चन आपका होगा, उस क्वेश्चन के लिए आपको सिक्स हंड्रेड वर्ड्स लिखने हैं। पंद्रह मार्क्स का जो आपका क्वेश्चन होगा उसके लिए आपको सिक्स हंड्रेड वर्ड्स लिखने हैं, और जो आपका दस मार्क का क्वेश्चन होगा इसके अंदर आपको चार सौ वर्ड लिखना है, फोर हंड्रेड वर्ड्स आपको लिखने हैं। ये अनाउंस कर दिया गया है, ठीक है, वर्ड लिमिट अनाउंस कर दी गई है पैटर्न के अंदर। तो चार क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव के अंदर। और ये चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए आपको मिलेगा नाइन्टी मिनट्स, ठीक है, डेढ़ घंटा, यानी कि टोटल जो पेपर का ड्यूरेशन रहेगा वो दो घंटे का रहेगा। टोटल पेपर का ड्यूरेशन दो घंटे का रहने वाला है मॉर्निंग में आपका। फाइनेंस एंड मैनेजमेंट को लेकर अगर मैं बात करूं दो घंटे का पेपर रहेगा, ठीक है। थर्टी टू फोर्टी मिनट्स आपको एक्स्ट्रा लगेंगे यहाँ पर। वो क्यों? बेसिकली जो डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस होता है, ठीक है, उन सबको मिलाकर यहाँ पर थर्टी टू फोर्टी मिनट्स आपको और वेट करना पड़ेगा, ये आपके अंदर यहाँ पर अनाउंस किया हुआ है। तो फिफ्टी मार्क्स का यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है, फिफ्टी मार्क्स का यहाँ पर सब्जेक्टिव है, हंड्रेड मार्क्स का टोटल पेपर है, वन ट्वेंटी मिनट्स का आपका एग्जाम रहेगा, थर्टी मिनट्स ऑब्जेक्टिव के लिए, नाइन्टी मिनट्स सब्जेक्टिव के लिए। और वर्ड्स मैं आपको बता चुका हूँ कि क्या वर्ड्स यहाँ पर रहने वाले हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव आपके सामने जो पहले खुलेगा आपको वही अटेम्प्ट करना है। ऐसा नहीं है कि मैं पहले सब्जेक्टिव अटेम्प्ट कर लेता हूँ या मैं पहले ऑब्जेक्टिव अटेम्प्ट कर लेता हूँ, ऐसी आपकी कोई चॉइस नहीं मिलने वाली है। जो आपके सामने पहले स्क्रीन पे आएगा आपको वही अटेम्प्ट करना पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के बीच में कोई चॉइस आपको नहीं मिलने वाली कि पहले मैं ऑब्जेक्टिव कर लेता हूँ फिर मैं सब्जेक्टिव कर लूंगा, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला, ऐसा बिल्कुल भी यहाँ नहीं होने वाला। ऑब्जेक्टिव में कुछ क्वेश्चन एक नंबर के, कुछ दो नंबर के, ऐसा मार्किंग स्कीम रह सकता है। पचास नंबर का टोटल रहेगा, तीस क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव के अंदर, ये मैंने बताया। सब्जेक्टिव की अगर मैं बात करूँ तो सब्जेक्टिव के अंदर पचास नंबर का रहेगा, चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, दो पंद्रह नंबर के, दो दस नंबर के। पंद्रह नंबर वालों के लिए वर्ड लिमिट छह सौ है, दस नंबर वालों के लिए वर्ड लिमिट चार सौ है। नब्बे मिनट मिलेंगे, टाइप करना है कीबोर्ड के ऊपर, टाइप करना है आपको कीबोर्ड के ऊपर। बट जब आप ऑब्जेक्टिव वाला पेपर कर रहे हो, जब आप ऑब्जेक्टिव वाला पेपर कर रहे हो तो आप आपको कीबोर्ड की किसी भी की को प्रेस नहीं करना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव अटेम्प्ट करते वक्त आपने कीबोर्ड की किसी भी की को प्रेस नहीं करना है, अदरवाइज आपका पेपर वहीं पे लॉक हो जाता है, आपको दोबारा से सब लॉगिन वगैरह करना पड़ता है, तो टाइम वेस्ट होगा। तो तब कीबोर्ड की किसी भी की को प्रेस नहीं करना है, उसको साइड पे रखना है। बट जैसे ही आपका ऑब्जेक्टिव वाला खत्म होता है, सब्जेक्टिव जैसे ही आपका तीस मिनट बाद स्टार्ट होता है, तो आपको कीबोर्ड उठा के फटाफट टाइप करना शुरू कर देना है। अब छह क्वेश्चन पूछे रहेंगे, छह में से चार करने हैं। बट अगर कोई कैंडिडेट छह में से पांच कर देता है या छह के छह कर देता है, तो उसके पहले जो चार थे, फर्स्ट फोर जो थे, वही इवेलुएट किए जाएंगे, वही इवेलुएट किए जाएंगे, आगे वाले दो का इवेलुएशन नहीं होगा।
इस बात का भी ध्यान रखना, ठीक है। तो ये मैंने एफ एंड एम की बात करी, फाइनेंस एंड मैनेजमेंट की बात करी है, that is of paper 3 जो कि मॉर्निंग में होगा। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद बात करूँ तो नेक्स्ट होगा आफ्टरनून में। आफ्टरनून में आपके दो पेपर होने वाले हैं। सबसे पहले तो paper 1 that is of ESI, economic and social issues, same pattern जो कि अभी मैंने एफएम के बारे में बताया था, सेम पैटर्न इसमें रहेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव के 30 क्वेश्चन 50 नंबर के, आधा घंटा। उसी तरह से डिस्क्रिप्टिव के यानी कि सब्जेक्टिव के 6 क्वेश्चन, 6 में से 4 करने हैं, वर्ड लिमिट वही रहेगी, 15 नंबर वालों के लिए 600 एंड 10 नंबर वालों के लिए 400। 50 नंबर का रहेगा, 90 मिनट मिलेंगे, same same to same. But इसके खत्म होते ही आफ्टरनून में आपके दो पेपर है। पेपर 1 जैसे ही ईएसआई का खत्म होगा, इसके खत्म होते ही without a single second gap आपको आ जाएगा paper 2। Paper 2 that is of English descriptive, English descriptive यानी कि इंग्लिश में आपको राइटिंग स्किल्स का पेपर होगा। बेसिकली आपकी राइटिंग स्किल्स को जज करने के लिए एग्जाम ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है, जिसके अंदर आपको ऐसे, प्रेसी, लेटर, कॉम्प्रिहेंशन ये सब आ सकता है। 100 मार्क्स का रहेगा, 100 मार्क्स का रहेगा, ठीक है, 100 मार्क्स का रहेगा। 3 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, 100 मार्क्स का रहेगा और 90 मिनट दिए जाएँगे, 90 मिनट आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। यानी कि सेकंड, सेकंड वाली शिफ्ट में अगर मैं बात करूँ, आफ्टरनून में आपको यहाँ पर जो पेपर रहेगा वो 120 और 90, 210 मिनट्स यानी कि 3.5 घंटे का पेपर रहेगा। उसके बाद 30-40 मिनट आपको एक्स्ट्रा लग जाएँगे, ठीक है, जो कि सारा डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस को करते हुए। तो मॉर्निंग में पेपर देना है, आफ्टरनून में भी पेपर देना है। मॉर्निंग में एक पेपर, आफ्टरनून में दो पेपर कॉन्टीन्यूसली, ये रहेगा आपका यहाँ पर पैटर्न। और जो मैंने आपको बताया कि मार्किंग स्कीम भी बता दी गई है और वर्ड्स लिमिट भी यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया। इसके बाद यहाँ पर क्या दिया गया, चलिए अब जैसे कि मैं चीज़ें बता चुका हूँ, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि paper 3 finance and management will take place in morning shift followed by the paper 1 and paper 2 in afternoon shift without any break between paper 1 and paper 2। यानी कि जो आपका आफ्टरनून शिफ्ट होगा उसके बीच में पेपर 1 ईएसआई का पेपर देने के बाद इंग्लिश वाले के बीच में कोई गैप नहीं होगा, दोनों कॉन्टिन्यूसली चलेंगे, ठीक है। ड्यूरेशन मैं आपको बता चुका हूँ, paper 1 and paper 3 30 minutes for the objective and 30 minutes, sorry after 30 minutes there will be a descriptive exam of 90 minutes जो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। और वर्ड्स लिमिट जो मैंने अभी आपको बताई थी, ठीक है, 600 वर्ड 15 मार्क्स वाले क्वेश्चन के लिए, 400 वर्ड 10 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ, और नोटिफिकेशन क्या कहता है, ठीक है, दोनों के लिए, दोनों के लिए एक सेपरेट एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है, दोनों के लिए, यानी कि मॉर्निंग शिफ्ट के लिए सेपरेट एडमिट कार्ड होगा और इवनिंग शिफ्ट के लिए, आफ्टरनून शिफ्ट के लिए एक सेपरेट एडमिट कार्ड होगा।
सेपरेट मतलब आ, दोनों शिफ्ट के लिए सेपरेट है। ऐसा नहीं है कि इवनिंग आफ्टरनून में जो आपका पेपर वन एंड पेपर टू है उसके लिए भी डिफरेंट चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। एंट्री करने के लिए बेसिकली एडमिट कार्ड चाहिए, तो पेपर वन में सॉरी मॉर्निंग के लिए भी और आफ्टरनून के लिए भी ये एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है। एडमिट कार्ड के ऊपर फोटो फोटो लेके जानी है, आईडी प्रूफ लेके जाना है, वो एज it is जो आप पहले एग्जाम में लेके जाते हो वही प्रोसेस यहाँ पे रहेगा, ठीक है, जो यहाँ पे अनाउंस किया गया। उसके बाद बेसिकली ऑब्जेक्टिव के लिए जैसे आपने पहले जो प्रीलिम्स दिया था, फेज़ वन दिया था, ठीक है, आपको एक ऑप्शन चूज करना होता था पांच ऑप्शन में से, उसको उसके बाद सेवन नेक्स्ट करना होता था, वही सारी सेम चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, वही सारी सेम चीज़ें यहाँ पे अनाउंस की गई हैं, ठीक है। और ये चीज़ें मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर दिया गया सैंपल क्वेश्चंस, सैंपल पेपर्स यहाँ पर दिए गए, ठीक है। सैंपल क्वेश्चंस को आप देख सकते हो। सबसे पहले अगर मैं सैंपल क्वेश्चंस की और बात करूं, यहाँ पर ये क्लियरली बता दिया गया कि ये जो सैंपल क्वेश्चंस दिए गए हैं, एग्जाम का लेवल इससे डिफरेंट हो सकता है, इससे अपर भी हो सकता है एंड कुछ अदर भी हो सकता है। बट एक प्रेडिक्शन ये कहती है कि अगर सैंपल पेपर में न्यूमेरिकल्स वगैरह आते हैं तो पेपर में भी न्यूमेरिकल्स को लेके क्वेश्चन आने के चांसेस है, क्योंकि जो कि ये पेपर मेरे सामने पड़ा है इसमें काफ़ी क्वेश्चंस न्यूमेरिकल्स को लेके है, तो पेपर में भी न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। बट ऐसा डेफिनेटली नहीं है कि आएंगे ही आएंगे, बट सैंपल पेपर को देखते हुए आ सकते हैं। बट यहाँ पर सैंपल पेपर में साफली ये मेंशन कर दिया गया हैंडआउट में कि एक्चुअल एग्जामिनेशन में जो पेपर आएंगे वो इससे हायर डिफिकल्टी लेवल के हो सकते हैं और कुछ क्वेश्चन इसी लेवल के भी हो सकते हैं, ये यहाँ पर बता दिया गया। अब मैं बात करूं यहाँ पर फाइनेंस एंड मैनेजमेंट की, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया हुआ है, ठीक है, the Indian financial system has undergone a significant transformation in 1990s, और उसके बाद इसको लेके तीन क्वेश्चन नीचे दिए गए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चंस, ये सारा ऑब्जेक्टिव वाले की बात कर रहा हूँ, अभी ऑब्जेक्टिव है ये, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए ऑब्जेक्टिव को लेके, F M finance and management को लेके। इसके बाद ये लेवल, ये क्वेश्चंस आप देख सकते हो, ठीक है, ये इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, इसका पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा। एंड एडमिट कार्ड के लिए कॉल लेटर डाउनलोड करने के लिए जो लिंक है वो भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप अपने कॉल लेटर्स को डाउनलोड कर सकते हो, अपने कॉल लेटर्स को आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। चलिए, तो अभी हमने ऑब्जेक्टिव देखा था, अब सब्जेक्टिव की बात कर लेते हैं। डिस्क्रिप्टिव वाले पेपर में यहाँ पर दो क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं एज अ सैंपल, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन दे दिया गया quantitative and qualitative tools of credit control by RBI, that is monetary policy को लेके यहाँ पर क्वेश्चन दे दिया गया। उसके बाद मैनेजमेंट uh, को लेके क्वेश्चन दे दिया गया, that is appraisal methods used by organisation and their impact on organisational climate and culture. तो ये यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव और ऊपर हमने ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस देखे। उसके बाद ईएसआई को लेके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखते हैं। तो ये देखिए कुछ क्वेश्चन दो नंबर के, कुछ नंबर, कुछ क्वेश्चन एक नंबर के, जीडीपी को लेके क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर सेक्टर को लेके क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, मनरेगा को लेके क्वेश्चंस, ठीक है।
आगे देखते हैं, तो ये क्वेश्चंस आप देख सकते हो, these are the questions जो कि सैंपल पेपर में डिफाइन किए गए हैं, सैंपल पेपर के अंदर बताए गए। उसके बाद यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव में एक क्वेश्चन दिया गया, that is of purchasing power को लेके, that is of inflation on purchasing power parity, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश को लेके भी यहाँ पर दिया गया, इंग्लिश का भी आप सैंपल पेपर देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर, अ, ऐसे दिया गया, ऐसे के तीन टॉपिक्स दिए गए हैं। हो सकता है आपको ये हो सकता है देयर इज अ पॉसिबिलिटी, ठीक है, देयर इज अ प्रोबेबिलिटी कि शायद यही क्वेश्चन आपको पेपर में आ जाए। तो आप, मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप इन क्वेश्चंस को भी जरूर पढ़ के जाइए, इन टॉपिक्स को भी जरूर कवर अप करके जाइए, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आते तो इनसे मिलता जुलता क्वेश्चन भी अगर आ जाता है तो वो भी डेफिनेटली आपको एग्जाम में हेल्प करने वाला है, वो भी आपको हेल्प करेगा एग्जाम को क्रैक करने के लिए। उसके बाद एक प्रेसी दिया गया 120 वर्ड्स, ठीक है। ऐसे के लिए भी यहाँ पर 400 वर्ड मेंशन किया हुआ था, तो वर्ड लिमिट आपको डिफाइन कर दी गई है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। उसके बाद कॉम्प्रिहेंशन दे दिया गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर डिफाइन कर दिया गया है, चाहे मैं डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की बात करूँ, चाहे मैं फाइनेंस एंड मैनेजमेंट की बात करूँ, चाहे मैं ईएसआई की बात करूँ, paper pattern, marking scheme and उसके अलावा वर्ड लिमिट्स, ये सब मुझे अनाउंस कर दिया गया। और पेपर, अ, दो शिफ्ट में मुझे देना है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में मुझे एंटर करना है, इवनिंग शिफ्ट, आफ्टरनून शिफ्ट में मुझे फिर से एंटर करना है, ठीक है। दो बार मुझे जाना है, तो बीच में एक ब्रेक है होगा थोड़ी देर का मेरे लिए। ये ब्रेक का टाइमिंग मुझे दोबारा कितने बजे एंटर करना है ये मेरा एडमिट कार्ड बताएगा, कॉल लेटर बताएगा, जो कि मुझे डाउनलोड कर लेना है, जो कि ऑलरेडी आरबीआई के द्वारा पब्लिश कर दिया गया है। तो मुझे अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर लेना है और एग्जाम के लिए आगे बढ़ना है। ये सारी गाइडलाइंस की क्वेश्चंस को रिव्यू करना है, सेव एंड नेक्स्ट करना है, ठीक है। टाइम खत्म होने से पहले आप सबमिट नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें हम पेपर वन में सीख चुके हैं। Paper one that is of phase one, जो कि हमने क्लियर किया और आज हम फेज टू देने के लिए आगे खड़े हैं, ठीक है। ये सारी गाइडलाइंस सिंपल सी हैं, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि जब आप इंग्लिश या फिर आप डिस्क्रिप्टिव टाइपिंग कर रहे होंगे, ठीक है, चाहे वो फाइनेंस एंड मैनेजमेंट का होगा, चाहे वो ईएसआई का होगा, वहाँ पर कीबोर्ड कीज का किस तरफ से ध्यान रखना है वो यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है। सबसे पहले तो डिस्क्रिप्टिव पेपर देना या और ऑब्जेक्टिव पेपर देना, उसके लिए कोई सेपरेट लॉगिन रिक्वायर्ड नहीं है, उसी के बाद ही आपका पेपर ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ही साथ के साथ ही आपका पेपर शुरू हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव वाले टेस्ट को सबमिट करते ही जैसे ही 30 मिनट होंगे आपका अगले वाला फाइनेंस एंड मैनेजमेंट का ऑब्जेक्टिव ओपन हो जाएगा। And same with the ESI, और इंग्लिश तो अपने आप ही ईएसआई जैसे खत्म होगा चल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे आएँगे और एक क्वेश्चन एक ही टाइम पे आपके स्क्रीन पे सामने रहेगा डिस्क्रिप्टिव पेपर में, और आपको उसका आंसर करना है। उसके बाद स्पेस बार, अगर आप कीबोर्ड पर टाइप करते हुए पहले स्पेस दबाते हैं और उसके बाद एंटर दबा देते हैं, ठीक है, स्पेस दबा के अगर आप एंटर दोगे तो वो नेक्स्ट लाइन पे नहीं जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखना कि लास्ट में स्पेस देते हुए अगर आपने एंटर मार दिया तो वो लास्ट लाइन पे आ, वो नेक्स्ट लाइन पे नहीं जाएगा, ठीक है। आप एंटर मारोगे तब वो नेक्स्ट लाइन पे चला जाएगा, सिंपल एंटर, बट स्पेस दे के एंटर मारोगे तो नहीं जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप मल्टीपल टाइम्स स्पेस या मल्टीपल टाइम्स एंटर मार देते हो तो वो एक ही बार स्टेप लेगा, ठीक है। अगर आपने चार बार स्पेस मार दिया तो वो एक ही स्पेस लेगा, अगर आपने चार बार एंटर मार दिया तो वो एक ही एंटर पिक करेगा। ये भी यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया कि सिस्टम को कुछ इस तरह से ऑर्गेनाइज किया गया है कि space bar enter key is pressed multiple times in a single instance, only a single key stroke will be taken by the system. ये यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया, तो इस चीज़ का पहले इन गाइडलाइंस का ध्यान रखें ताकि आपका पेपर में टाइम वेस्ट ना हो। तो ये कीबोर्ड गाइडलाइंस है, तो आपको अपनी प्रैक्टिस को बिगिन रखना है, इसी तरीके से आपको अपनी प्रैक्टिस करते रहना है जिस तरीके से यहाँ पर आरबीआई ने दिया है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, अभी आपके पास वक्त है। उसके बाद लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं, लैंग्वेज की बात, पेपर के स्टार्ट होने से पहले ही आपको अपनी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है कि आपको इंग्लिश में क्वेश्चन देखना है और लिखना है, या फिर आपको except the English paper FM and ESI की अगर मैं बात करूं, आपको इंग्लिश में लिखना है, आपको हिंदी में लिखना है, और आपको क्वेश्चन किस में देखना है, इंग्लिश में देखना है, हिंदी में देखना है। हालांकि यू एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आप इसको चेंज भी कर सकते हो, ठीक है, कि मैंने पहले इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया था और बाद में क्वेश्चन देखने के लिए मुझे हिंदी भी सेलेक्ट मैं कर सकता हूँ, वो हर क्वेश्चन के ऊपर सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे जब descriptive के ऊपर आऊँगा तो मुझे यहाँ पर मेरे एक ऐसे एक पैनल दिखेगा जिसके ऊपर इंग्लिश, हिंदी या एग्जिट लिखा होगा। तो मुझे इंग्लिश और हिंदी में से किसी एक पे क्लिक कर लेना है जिसमें मैं लिखना चाहता हूँ, जिसमें मैं क्वेश्चन देखना चाहता हूँ, ठीक है। बट किसी भी हाल में अपना पेपर खत्म होने तक मुझे एग्जिट वाले बटन पे क्लिक नहीं करना, मुझे एग्जिट वाले बटन पे क्लिक नहीं करना है। इस बात का आपको श्योरली ध्यान रखना है कि एग्जिट वाला बटन नहीं दबाना, इंग्लिश या हिंदी पे सेलेक्ट करना है जिस भाषा में आप लिखना चाहते हो, जिस भाषा में आप लिखना चाहते हो। बट कीबोर्ड आपके सामने एक नॉर्मल कीबोर्ड रहेगा जो कि हमारे पास ऑलरेडी रहता है, जिसपे इंग्लिश कीबोर्ड्स होते हैं, ठीक है। हिंदी वाला कोई स्पेशली कीबोर्ड आपको कीबोर्ड आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है, हिंदी में लिखना है, तो आपको अपने हिसाब से जो आज आपने अगर हिंदी में प्रैक्टिस किया हुआ है कीबोर्ड के ऊपर, तो आपको अपने उसी जज्बे से, उसी अपने प्रैक्टिस से ही लिखना है इसको, ठीक है। आपको उन्हीं में अपना वर्ड इंस्क्रिप्शन देखना है कि कौन से वर्ड में क्या होता है हिंदी में, ठीक है, टाइपिंग में। बट कीबोर्ड वही रहेगा जो नॉर्मल कीबोर्ड हमारा होता है, उसी तरह का कीबोर्ड इंग्लिश कीबोर्ड वाला रहेगा, उसी के अंदर ही आपको हिंदी लिखना है अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हो तो। हालांकि बहुत कम स्टूडेंट्स होंगे जो हिंदी में लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने बताया कि एग्जिट कभी नहीं दबाना, एग्जिट आपको नहीं दबाना है, लैंग्वेज चेंज करनी है, ठीक है। कीबोर्ड सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ठीक है। और <clears throat> descriptive paper of English, जैसे मैं सारी चीज़ें पहले बता चुका हूँ कि जैसे ही आपका ईएसआई का पेपर खत्म होगा अपने आप इंग्लिश वाला आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। और एक टाइम पे एक स्क्रीन पे एक ही क्वेश्चन आपको दिखेगा। ऑटो सबमिशन हो जाएगी जैसे ही टाइम खत्म होगा, ठीक है, जैसे ही टाइम खत्म होगा ऑटो सबमिशन अपने आप हो जाएगी। जितना जैसे जैसे आपने अटेम्प्ट किया हुआ था वो ऑटो सेव हो जाएगा, जो जो आपने अटेम्प्ट किया होगा। और जनरल इंस्ट्रक्शंस ये सब हम ऑलरेडी पढ़ते हैं, ठीक है, रोल नंबर, पासवर्ड, ठीक है, डेट, टाइम, ये सब आपके कॉल लेटर के ऊपर लिखा होगा, जिसको आपको आज ही डाउनलोड कर लेना और प्रिंट आउट निकलवा लेना है, प्रिंट आउट निकलवा लेना है। मॉर्निंग का, आफ्टरनून का दोनों लेके जाने हैं, दोनों, दोनों के ऊपर आपको फोटोग्राफ पेस्ट करना है जो कि आपने फॉर्म फिल करते हुए अपलोड किया था, वही फोटो आपको चाहिए। उसके बाद कोविड गाइडलाइंस की अगर मैं बात करूँ तो वो भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, कोविड गाइडलाइंस को आपको ध्यान में रखना है। पेपर के टाइम पे आपको आ, कुछ समय एक्स्ट्रा लग सकता है, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि पंद्रह तीस चालीस मिनट आपको एक्स्ट्रा लग सकते हैं, क्योंकि वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंटेशन के वक्त यहाँ पर टाइम लग सकता है। कोविड गाइडलाइंस की ध्यान रखो तो एक मास्क पहन के आ सकते हो, that is mandatory, इसके बिना आपकी एंट्री नहीं होगी। उसके बाद ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल लेके जा सकते हो, ठीक है, ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल। उसके बाद एक हैंड सैनिटाइजर का 50 एम एल तक का बॉटल आप लेके जा सकते हो। उसके बाद एक सिंपल पेन और एक स्टैम्प पैड अगर आप चाहो आप अपना लेके जा सकते हो, ठीक है, एक सिंपल पेन एंड एक स्टैम्प पैड आपको लेके जाना है। उसके बाद एडमिशन लेटर होगा, यानी कि call letter, photocopy of the ID card जो कि उसके साथ स्टेपल होगा, और एक I card original के लिए जो वो भी आपने फोटोकॉपी लगाई है उसी का आपको ओरिजिनल लेके जाना है, और एक फोटोग्राफ, दोनों आपके कॉल लेटर पे पेस्ट होनी चाहिए, ये आपको लेके जाना है। और अगर आप स्क्राइब हो तो बेसिकली कोई भी डॉक्यूमेंट जो आपको इसके साथ अटैच रखना है वो आपको लेके जाना मैंडेटरी हो जाएगा। क्लियर? तो these are the guidelines. Covid nineteen को ध्यान रखते हुए, अभी कोविड नाइन्टीन इंडिया में फिर से बढ़ने लगा है, पर आरबीआई की गाइडलाइंस उसके हिसाब से ही यहाँ पर दी गई है। आरोग्य सेतु ऐप आपके मोबाइल में होनी चाहिए अगर आप मोबाइल फ़ोन कैरी कर रहे हो, ठीक है, उस चीज़ का ध्यान में रखना है, कोविड गाइडलाइंस को ध्यान में रखना है। एंड बेसिकली देखिए अभी पंद्रह बीस दिन बचे हैं, टाइम ज़्यादा नहीं है, और सॉरी तीन से चार दिन बचे हैं, अभी ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। तो प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जो भी आपने मॉक टेस्ट ले रखे हैं, ठीक है, या फिर आप अपने आप से प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसको कंटिन्यू रखिए। अगर आपने नहीं लिया हुआ है तो हमारा जो बेसिकली TEST SERIES है, descriptive TEST SERIES, वो ऑलरेडी ऑनगोइंग है, आप वहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमारे जो फैकल्टी हैं, एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा आपको री रीमार्क्स दिए जाएंगे, आपके टेस्ट का इवेल्युएशन किया जाएगा, जो भी आप टाइप करोगे, जो भी आप लिखोगे, एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंगली ही हमने फिक्स किया हुआ है। The link, link is in the description, आपको मिल जाएगा। It is RBI grade B descriptive test series, आप देख सकते हो, उसको लिख सकते हो। अभी आपके पास चार पाँच दिन है जिसके लिए आप प्रैक्टिस कर सकते हो, अच्छे लेवल पे प्रैक्टिस आप कर सकते हो, ठीक है, अच्छे लेवल पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो अभी टाइम है, ठीक है, प्रैक्टिस कीजिए, अपने आप को बूस्टअप रखिए। RBI grade b अब आपसे दूर नहीं है, ठीक है। मेंस का एग्जामिनेशन आपको क्रैक करना है हर हाल में, ठीक है। तो चलिए, गाइडलाइंस में अगर कोई डाउट हो you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में किसी भी तरह का डाउट पूछ सकते हो। And it's all for today, thank you so much, all the best for the exam.